Hello friends, welcome to Education Orbit channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अमेरिका के बारे में। आखिर किस तरीके से अमेरिका इतना पावरफुल बना हुआ है, किस तरीके से विश्व में अमेरिका इतना स्ट्रांग बना हुआ है, america का डॉलर इतना मजबूत है कि आज विश्व की करेंसी बना हुआ है। तो ऐसा क्या हुआ था जो अमेरिका आज इतना स्ट्रांग है? हम सभी जानते हैं जब वर्ल्ड वार हुआ था, विश्व युद्ध हुआ था, तो उसमें बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था, विश्व की अर्थव्यवस्था बिल्कुल ख़राब हो चुकी थी और सभी देश प्रॉब्लम से जूझ रहे थे। तो फिर ऐसा क्या हुआ कि अमेरिका इतना स्ट्रांग हो गया? आज की वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे।
तो सभी कंट्री प्रॉब्लम को फेस कर रही थी और इन प्रॉब्लम को ख़त्म करने के लिए एक बैठक बुलाई गई, एक सम्मेलन रखा गया और उस सम्मेलन का नाम था ब्रेटन वुड्स सम्मेलन। और इस सम्मेलन में एक ऐसा सिस्टम बनाया गया ताकि सबकी अर्थव्यवस्था को सही रखा जाए। तो अगर ये जानना है कि किस तरीके से अमेरिका स्ट्रांग हुआ तो आपको इस सिस्टम को जानना होगा।
तो पहले बात करेंगे हम ब्रेटन वुड्स सिस्टम के बारे में, आखिर ये किस तरीके से बना था और किस तरीके से इसने काम किया था, और फिर लास्ट में जानेंगे इसे किस तरीके से ख़त्म कर दिया गया। तो पहले बात करते हैं ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के बारे में। तो ये सम्मेलन हुआ था जुलाई 1944 में, 1 जुलाई से लेकर 22 जुलाई तक बहुत सारी कॉन्फ्रेंस हुई, बैठक हुई और उसमें विचार विमर्श कर कर फैसले लिए गए। और इस सम्मेलन में 44 कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया था और भारत ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था। और उस समय जो भारत के आरबीआई के गवर्नर थे डॉक्टर देशमुख ने इस सम्मेलन में पार्टिसिपेट किया था। अब क्योंकि ये सम्मेलन अमेरिका के न्यू हैम्पशायर में एक जगह है जिसका नाम है ब्रेटन वुड्स, वहाँ पर हुआ था, इसीलिए इसका नाम भी ब्रेटन वुड्स सम्मेलन रखा गया। अदरवाइज इसका जो ऑफिशियल नेम है वो है United Nation Monetary and Financial. अब इस सम्मेलन में इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना हुई और वर्ल्ड बैंक की स्थापना हुई। इन दोनों ही पे मैंने वीडियो बनाई है, उन दोनों, इन दोनों वीडियो का लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो अब बात करते हैं ब्रेटन वुड्स सिस्टम के बारे में, आखिर इसमें क्या था, किस तरीके से ये काम करता था। तो इसमें क्या था कि एक तरफ एक साइड जो थी वो जोड़ी गई सोने के साथ और दूसरी साइड को जोड़ा गया डॉलर के साथ।
अब इस सिस्टम में क्या हुआ, सारी करेंसीज को जोड़ दिया गया डॉलर के साथ और डॉलर को बीच में रखा गया और कोई भी देश अपनी मुद्रा को, करेंसी को चेंज कर सकता था डॉलर के साथ। और ये रूल बनाया गया कि जिस देश के पास जितना सोना होगा वो उसी हिसाब से, अ, अपनी करेंसी को छाप सकता है।
अब आपको यहाँ तक क्लियर है। अब ये चीज़ है कि इस प्रणाली की, इस सिस्टम की ज़रूरत ही क्यों पड़ी। तो जब सेकंड वर्ल्ड वार हुआ था, जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था, तो उस समय पर सभी देशों की जो अर्थव्यवस्था थी वो बिल्कुल ख़राब हो चुकी थी और एक ऐसे सिस्टम की ज़रूरत थी कि जो सभी देशों का विकास कर सके और सभी देशों की अर्थव्यवस्था को सही कर सके। तो पहला कारण तो ये था। और दूसरा ये था कि जो मुद्रा है उसको स्थिर करा जाए, ये ना हो कि कोई भी देश कितने भी नोट छापे और अगर किसी भी देश का विकास करना है, ग्लोबल इकोनॉमी को सही करना है, तो उसके लिए मुद्रा स्थिरता होनी बहुत ज़रूरी थी। तो इस सिस्टम में इस चीज़ का भी ध्यान रखा गया। अब आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर डॉलर को ही क्यों विश्व की मुद्रा बनाया गया और बीच में रखा गया। तो उसका कारण ये है कि जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था तो सबसे कम नुकसान जो हुआ था वो अमेरिका को ही हुआ था और उस समय पर अमेरिका की ही जो अर्थव्यवस्था थी वो मजबूत थी। अब क्योंकि अमेरिका ने जापान पर परमाणु बम गिरा दिए थे तो अमेरिका वैसे भी मजबूत था क्योंकि उसने द्वितीय विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्रों को जीतने में मदद करी थी और जो सारे देश थे वो इस बात के लिए सहमत हो गए थे कि क्योंकि अमेरिका का डॉलर मजबूत है, अमेरिका वैसे भी मजबूत है, तो अमेरिका के डॉलर को ही विश्व की मुद्रा बनाए और इस तरीके से अमेरिका विश्व की मुद्रा बन गया, यानी कि ग्लोबल करेंसी बन गया और सभी देश इस बात के लिए राज़ी हो गए, एग्री हो गए कि हाँ अमेरिका ही का डॉलर है जिसको हम बीच में रख सकते हैं और इस सिस्टम को बना सकते हैं। तो जितने भी देशों ने इस बात पर सहमति जताई थी उन सबने एक एग्रीमेंट पर साइन किया था जिसे ब्रेटन वुड्स एग्रीमेंट कहते हैं। अब क्योंकि डॉलर एक ग्लोबल इकोनॉमी बन चुका था तो इसके बदले में अमेरिका ने कुछ एग्रीमेंट साइन किए। तो फर्स्ट ये था कि डॉलर के मुकाबले गोल्ड की कीमत हमेशा स्थिर रहेगी और अमेरिका एक डॉलर तभी छाप सकता है जब उसके पास 0.88 ग्राम सोना हो। और अमेरिका लिमिट में ही डॉलर को छाप सकता है ताकि वर्ल्ड में वो अपनी वैल्यू ना खो दे। और अगर अमेरिका में किसी वजह से डॉलर की कमी होती है तो वो नए नोट नहीं छापेगा, बल्कि सोने के बदले दूसरे देशों से डॉलर को लेगा। तो आपको यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं। अब तक आपने देखा कि किस तरीके से अमेरिका का डॉलर इतना मजबूत हो गया था। अब आप देखेंगे कि किस तरीके से ये वाला सिस्टम ख़त्म होता है। जब अमेरिका और वियतनाम का युद्ध होता है तो उस टाइम पर अमेरिका की युद्ध में आर्थिक स्थिति बहुत कमज़ोर हो जाती है और जो डॉलर की कीमत होती है वो गिर जाती है।
और इसी बीच क्या होता है कि जो फ्रांस था, उसने जो अमेरिका को सोना दिया हुआ था और उसके बदले में डॉलर लिया हुआ था तो जब डॉलर की कीमत गिर जाती है तो फ्रांस क्या करता है, अपने सोने को मांगना शुरू कर देता है अमेरिका से। और क्योंकि अमेरिका की अर्थव्यवस्था ऑलरेडी ख़राब है, उसकी समस्याएँ हैं, उसकी प्रॉब्लम्स हैं, उनसे वो जूझ रहा है तो इस चीज़ को वो ख़त्म करने के लिए एक ठोस फैसला लेता है, एक स्ट्रॉन्ग डिसीज़न लेता है। और जो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं रिचर्ड निक्सन ने 15 अगस्त 1971 में ये फैसला लिया कि ब्रेटन वुड सिस्टम को ख़त्म कर दिया जाए, क्योंकि उसके पास इतना सोना नहीं है कि वो सभी देशों को सोना वापस कर सके और जो डॉलर की कीमत थी वो गिर चुकी थी और जो डॉलर था वो सभी जगह, सभी देशों में व्यापार के ज़रिए सभी देशों में पहुँच चुका था। तो इस सिस्टम को ख़त्म कर दिया गया और इसकी घोषणा करी थी पंद्रह अगस्त 1971 को। अब अमेरिका की इस घोषणा से सारी दुनिया हैरान थी और उन्होंने इस घोषणा को नाम दिया निक्सन शॉक। अब अमेरिका को अपने डॉलर को ऊपर करने के लिए, वापस अपनी अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए फिर से एक फैसला लेना था। अब क्योंकि सऊदी अरेबिया की लड़ाई हुई थी इसराइल के साथ और सऊदी अरेबिया की जो अर्थव्यवस्था थी वो भी बिल्कुल ख़राब हो चुकी थी, उसको भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा था, तो सऊदी अरेबिया भी अपनी अर्थव्यवस्था को मजबूत करना चाहता था। तो सऊदी अरेबिया को जो ज़रूरत थी वो थी कि तेल को कम समय में बेचने की। तो यहाँ पर अमेरिका और सऊदी अरेबिया मिल जाते हैं और सऊदी अरेबिया अपने तेल की कुएँ की सुरक्षा की ज़िम्मेदारी वो देता है अमेरिका को। अब जिन देशों के पास डॉलर थे उन सबने क्या करा, तेल खरीदना शुरू कर दिया ताकि फ्यूचर में डॉलर को लेकर कोई और परेशानी खड़ी ना हो। इसीलिए सभी देशों ने सऊदी अरेबिया से तेल खरीदना शुरू कर दिया और जिसकी वो पेमेंट करते थे उनको पेमेंट जो करनी होती थी वो डॉलर में करनी होती थी। तो इस तरीके से जो डूबता हुआ डॉलर था वो वापस से खड़ा हो गया और मजबूत बन गया। और आज भी जो कोई भी देश तेल खरीदता है उसकी पेमेंट वो डॉलर में ही करता है। इसीलिए आज अमेरिका एक बहुत बड़ी मजबूत आर्थिक स्थिति में है और महाशक्ति बना हुआ है।